ओम शांति। आज बाबा के तीन बारह दो हज़ार इक्कीस के साकार अनमोल मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने कहा है, सवेरे सवेरे उठकर, उठते ही बाबा से गुड मॉर्निंग करनी चाहिए। बाबा से जब गुड मॉर्निंग करते हैं तो सारा दिन बहुत सुंदर होता है, संबंध बहुत अच्छे होते हैं, सबसे व्यवहार कुशलता होती है और बहुत ही प्यारा सा दिन गुजरता है। किसी भी देहधारी को याद नहीं करना है सिवाय एक बाबा के। समझती हूँ सभी लोग बाबा को उठते ही गुड मॉर्निंग करते होंगे और गुड मॉर्निंग से ही अपना सवेरा ब्रह्म मुहूर्त शुरू करते होंगे। दूसरा बाबा ने कहा है, इस सारी पुरानी दुनिया को नई दुनिया बनाना ये मेरा कॉन्टैक्ट है, मेरे अलावा कोई नहीं कर सकता है। इवन <clears throat> महात्मा ही संन्यासी भी नहीं कर सकते। वो पवित्र अवश्य बनते हैं, भारत को थमाते हैं, लेकिन विश्व परिवर्तन का कॉन्टैक्ट वो नहीं लेते, ले ही नहीं सकते हैं, क्योंकि इतना बड़ा बेहद का विश्व है। इस विश्व को तत्वों सहित परिवर्तन करना बाबा के सिवाय कोई नहीं कर सकता। लेकिन बाबा साथ साथ बच्चों को मददगार बनाता है, <clears throat> हम बच्चे भी बाप के मददगार बनते हैं। तो सुनते हैं आज के बाबा के महावाक्य। मीठे बच्चे, सवेरे सवेरे उठकर शिव बाबा से गुड मॉर्निंग जरूर करो। उठते ही शिव बाबा की याद आए, किसी देहधारी की नहीं। क्वेश्चन है, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट एक बाबा के सिवाय दूसरा कोई उठा नहीं सकता है? आंसर है, <clears throat> पावन दुनिया बनाने का कॉन्ट्रैक्ट एक बाप का ही है। यह कॉन्ट्रैक्ट दूसरा कोई उठा नहीं सकता। सन्यासी पावन बनकर इस दुनिया को थमाते अवश्य हैं, लेकिन वह पावन दुनिया बनाने का कॉन्ट्रैक्ट नहीं उठाते। बाप बच्चों को पावन बनने की युक्ति बताते हैं। बच्चे धंधा धूरी करते एक बाप को याद करो, एक बाप से बुद्धि योग लगाओ। गीत ये कौन आज आया सवेरे सवेरे। ओम शांति। रूहानी बच्चों प्रति बाप बैर समझाते हैं, अगर शिव भगवान भगवानुवाच्य कहें तो वह भी शिव नाम के मनुष्य बहुत हैं, इसलिए ये कहना पड़े रूहानी बाप रूहानी बच्चों प्रति पहले पहले याद प्यार दे रहे हैं। प्रातः को पहले पहले गुड मॉर्निंग किया जाता है। तुमने भी गुड मॉर्निंग सुना, सवेरे सवेरे कौन आकर गुड मॉर्निंग करते हैं? बाप आते ही हैं सवेरे। यह है बेहद का सवेरा और रात, जिसको कोई मनुष्य मात्र नहीं जानते। बच्चों में भी <coughs> नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हैं। भले बच्चे बनते हैं, परंतु सवेरे उठकर के बाप को याद नहीं करते। सवेरे उठकर के पहले पहले शिव बाबा से गुड मॉर्निंग करें, अर्थात याद करें तो बहुत खुशी भी रहे। परंतु बहुत बच्चे हैं जो सवेरे उठकर बाबा को बिल्कुल याद नहीं करते। भक्ति मार्ग में भी सवेरे उठकर भक्ति करते, पूजा करते, माला फेरते, मंत्र जपते हैं। वह साकार की भक्ति करते हैं और मूर्ति सामने आ जाती है, देवी देवताओं के जड़ चित्र सामने आ जाते हैं। शिव का जो पुजारी होगा उनको भी जो बड़ा शिवलिंग बनाते हैं वह मूर्ति याद आ जाएगी, वह है रॉन्ग। <clears throat> अब तो तुम बच्चों को अपने को आत्मनिश्चय करना है और सवेरे उठकर बाबा से बातें करनी है। बाबा गुड मॉर्निंग। परंतु बाबा जानते हैं यह आदत किसी को भी नहीं पड़ी हुई है। बाप कहते हैं बच्चे तुम्हारे सिर पर आधा कल्प का बोझा है, वह उतारना ही नहीं क्योंकि याद उतरना ही नहीं क्योंकि याद ही नहीं करते। कोई कोई के तो और ही पाप बढ़ते जाते हैं, जैसे चूहा फूंक देता है और काटता भी है। माया भी चूहे मिसल काटती रहती है, सिर के बाल काट देती है, <laughs> पता भी नहीं पड़ता। भल कोई अपने को ज्ञानी समझते हैं, परंतु बाबा अच्छी रीति जानते हैं कि याद में बिल्कुल कच्चे हैं। अपनी दिल से पूछना है कि हम सवेरे उठकर बाप को याद करते हैं। बेहद का बाप तुमको बेहद के सवेरे में आकर मिला है। सन्यासी भी उठकर ब्रह्म को याद करेंगे। मनुष्य उठते ही मित्र संबंधी दोस्तों आदि को याद करेंगे। कोई भगत होगा तो अपने देवताओं को याद करेंगे। पाप आत्माएं पाप आत्माओं से गुड मॉर्निंग करेंगी अथवा याद करेंगी। याद करना होता है किस टाइम? सवेरे। भक्ति में भी सवेरे करते हैं, परंतु भगवान की भक्ति कोई भी करते नहीं, क्योंकि भगवान को जानते ही नहीं हैं। भल कहते हैं कि भक्ति का फल देने वाला भगवान है।
वो गॉड फादर भी कहते हैं। ये आत्मा कहती है, परंतु परमात्मा को कोई भी यथार्थ रीति नहीं जानते। जब भगवान खुद आकर अपना परिचय दें तब ये है जान सकें, नहीं तो सब नेति नेति कहते हैं, अर्थात हम नहीं जानते। तो परमात्मा इस समय आकर के बतलाते हैं कि मैं कौन हूँ। परंतु बच्चों में भी बहुत हैं, बड़े-बड़े महारथी सेंटर संभालने वाले बाबा को पूरा नहीं जानते, उस लव से याद नहीं करते हैं। सवेरे उठ कर के प्यार से गुड मॉर्निंग करना, ज्ञान के चिंतन में रहना, यह भी नहीं करते। याद करें तो खुशी का पारा भी चढ़े, परंतु माया चढ़ने नहीं देती। अगर बाप से कहाँ बेअदबी की तो माया एकदम बुद्धि योग तोड़ देगी। फिर वाहियात फालतू बातों में बुद्धि लगी रहती है। स्वर्ग का मालिक बनना कोई मासी का घर थोड़ी है। प्रजा बनना तो सहज है। तुम आगे चल कर के देखेंगे, हम्म, तीस चालीस वर्ष वाले भी टूट पड़ेंगे। माया एकदम उड़ा देगी। राजाई पद पा नहीं सकेंगे। पहले से ही मर जाएंगे तो फिर राजाई कहाँ से मिलेगी। ये राज बाबा खोलते नहीं हैं। माया भी देखती है, मैं आधा कल्प राज्य करने वाली, ये मेरे ऊपर जीत पाते हैं। फिर शिव बाबा को एकदम भूल जाते हैं। कहाँ कहाँ इनके ब्रह्मा बाबा के भी नाम रूप में फंस पड़ते हैं। शिव बाबा को याद नहीं करते। जिनमें क्रोध लोभ मोह का भूत होगा वो क्या बाबा को याद करेंगे। नाम रूप में इतना फंसते हैं जो बात मत पूछो। देह अभिमान में लटक पड़ते हैं। शिव बाबा कहते हैं गृहस्थ व्यवहार में रहकर एक माशुक को याद करते रहो, तब कर्मातीत अवस्था बने। तो मूल बात है याद की, इसी में ही मेहनत है। एक बाबा को याद करने में ही मेहनत है। याद बिगड़ सतो प्रधान बन नहीं सकते, ना ऊंच पद पा सकेंगे। बुद्धि योग और तरफ भटकता रहेगा। कोई बच्चे तो बहुत दिल व जान, सिख व प्रेम से बाप को याद करते हैं। बाबा से गुड मॉर्निंग करके कहना चाहिए, बाबा हम आपकी याद में रहते हैं, क्योंकि सिर पर पापों का बोझा बहुत है। अगर बाबा की याद में नहीं रहेंगे तो पापों का बोझा कैसे उतरेगा? आधा कल्प देह अभिमान रहा है, जाता ही नहीं है। देवताएं वहाँ आत्म अभिमानी रहते हैं, भल आत्मा को नहीं जानते। यह तो समझते हैं हम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं। रचयिता <coughs> को अगर जाने तो रचना बाप की जायदाद को भी जाने। रचता बाप की जो रचना है, बाबा की जायदाद है, उसको भी जाने। वहाँ तो ये नॉलेज रहती ही नहीं। तो बाप कहते हैं ये नॉलेज मैं तुमको देता हूँ। इस समय तुम इस विश्व को अपनी बादशाही बनाते हो। हीरो एंड हीरो हीरोइन का पार्ट तुम्हारा है। मूल बात है, हुँ? मूल बात है बाप को याद करने की। अभी तुम जानते हो सब आत्माओं को कैसे अपना अपना पार्ट मिला हुआ है। अच्छे ते अच्छा पार्ट धारी तुम हो। तो इस समय तुम इस विश्व को अपनी बादशाही बनाते हो। हीरो एंड हीरोइन का पार्ट तुम्हारा है। मूल बात बाप को याद करने की है। बाबा जानते हैं प्रदर्शनी में बहुत हैं जो सर्विस अच्छी करते हैं, परंतु याद में कमज़ोर हैं। अकल नहीं है कि कैसे सवेरे उठकर बाबा से गुड मॉर्निंग करनी चाहिए। भल टॉपिक्स पर ख्यालात चलाते हैं तो कॉमन है। टॉपिक्स तो रोज़ रोज़ नहीं निकाल समझा सकते हैं, परंतु मुख्य बात है, मुख्य बात है बाप को लव से याद करना, तो पाप कट जाए। बाबा जानते बच्चों की ऐसी अवस्था अभी है नहीं। बाबा नाम नहीं सुनाते। अगर बाबा नाम सुनाए तो जो पैसे हाँ की अवस्था है सो गिर कर पाई की ही बन जाए। इस ज्ञान में समझ चाहिए। ऐसे नहीं कोई कहे तुम तो पीला दिखाई पड़ते हो तो बीमार हो, तो यह सुनने से बुखार ही चढ़ जाए। ऐसा कच्चा नहीं बनना है। हिम्मत चाहिए। सर्विसेबल बच्चे थोड़ी टूट सकते हैं, वह तो फकुर में रहते हैं। धंधा धोरी करते बाबा की याद रखनी है। बाबा से गुड मॉर्निंग करते रहना चाहिए। बड़ी भारी मंजिल है। राजाई पद पाना है तो मेहनत भी करनी है। जो कल्प पहले बने हैं उन्हों को आगे चलकर मालूम पड़ता जाएगा, छिपा कोई नहीं रहेगा। स्कूल में टीचर स्टूडेंट को जानते हैं और रजिस्टर रखते हैं, उनसे भी पता पड़ जाता है उसमें मुख्य सब्जेक्ट होती है।
भाषा की। यहाँ मुख्य सब्जेक्ट है याद की। नॉलेज तो सहज है, बच्चे भी समझा सकते हैं। छोटेपन में बुद्धि तीखी होती है धारणा करने की, बुढ़िया इतना नहीं समझा सकती। यहाँ तो कुमारियों का बाबा जास्ती मान रखता है। सिर्फ हम्म, क्या चाहिए कुमारियों में? सिर्फ नाम रूप में फंस उल्टा लटक, कहाँ उल्लू ना बन जाए। इस समय सब मनुष्य उल्लू मिसल उल्टे लटके हुए हैं, फिर उल्टा होने से अल्लाह के बच्चे बन जाएंगे। परमात्मा को सर्वव्यापी कहने से ही सब मनुष्य परमात्मा से बेमुख हो पड़े हैं। सन्यासी खुद अपनी पूजा कराते हैं, नहीं तो कहना चाहिए कि तुम्हारे तुम्हारे हम्म, क्या कहना चाहिए उन सन्यासियों को? कहना चाहिए कि तुम हमारे ऊपर फूल क्यों चढ़ाते हो? सब सन्यासियों को गुरु बनाते हैं। वह सन्यासी वो गृहस्थी, फिर फॉलोअर्स कैसे हो सकते हैं? जब सन्यासी बने तब फॉलोअर्स कह सकें, फिर उन्हों को कोई समझा भी नहीं सकता है कि तुम अपने को फॉलोअर कह नहीं सकते। बाबा किसको कह न सके कि तुम फॉलोअर हो। जब गारंटी करे पावन बनने की तब है बात। जब प्रतिज्ञा करते हैं तो खुद लिखकर भेज देते हैं, परंतु जब गिरते हैं काला मुंह करते हैं तो नहीं लिखते, क्योंकि लज्जा आती है। यह बड़ी भारी चोट है। फिर बाबा से बुद्धि योग लग ना सके। पतित से तो हम नफरत करते हैं। बाबा कहते हैं विष खाने वाले बहुत खराब हैं, पवित्र बनना है ये अच्छा है ना। मैं आकर पवित्र बनाने का कॉन्ट्रैक्ट उठाता हूँ कि हम पवित्र दुनिया बनाकर दिखाएंगे। कल्प कल्प मुझ कॉन्ट्रैक्ट को ही बुलाते हैं, हे पतित पावन आओ। दूसरा कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता ही नहीं। एक मुझे ही कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है, मैं ही पावन दुनिया बनाऊंगा। कल्प कल्प मैं आकर यह कॉन्ट्रैक्ट पूरा करता हूँ। सन्यासियों को फिर कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है पवित्र रह भारत को थमाना, क्योंकि सबसे पवित्र भारत ही था जिसको स्वर्ग कहते हैं। वहाँ देवताएं सर्वगुण संपन्न संपूर्ण निर्विकारी थे, उनकी महिमा गाते हैं। ये गायन और देशों में नहीं है, वहाँ चित्र तो है ही नहीं। ये लक्ष्मी नारायण मालिक थे। लक्ष्मी नारायण को गॉड गॉडेज कहते हैं। बहुत प्रेम से पुराने चित्रों को खरीद करते हैं। लॉर्ड कृष्णा का चित्र मांगते हैं। सबसे जास्ती लॉर्ड कृष्णा को पसंद करते हैं।
तुम बच्चों को ये फूरना रखना है कि हमें सतो प्रधान बनना है। माया फटकाती तो बहुत है, एकदम नाम रूप में फंस पड़ते हैं, शिव बाबा को याद नहीं करते। बाबा बार बार समझाते हैं, हमेशा ये समझो शिव बाबा हमको समझा रहे हैं। ये ब्रह्मा कुछ नहीं बोलता, फिर भी शिव बाबा को भूलकर नाम रूप को याद करते रहते हैं। वह फिर क्या पद पाएंगे? तो पहले तो श्रीमत पर चलना है। शिव बाबा कहते हैं भूतों को भगाओ। बाबा की श्रीमत है, इन भूतों को भगाओ, देही अभिमान को भगाओ। हम आत्माएं हैं और बहुत मीठा बनना है। बाबा कहते हैं देही से ही देह की सभी संबंधों को भूलते जाओ, मुझे याद करो। दिल काट दे, हाँ, हाथ काट दे, दिल यार दे। हाथों से भले कर्म करो लेकिन दिल मन शिव बाबा से लगा रहे। मैं पुराना माशूक हूँ, ऐसे कोई और को समझाना आएगा ही नहीं। बाप ही इस समय तुमको आकर, हाँ, बाबा ही तुम्हें इस समय आकर रूहानी, तुम्हारा इस समय आकर रूहानी माशूक बनते हैं। अब तुम्हारी आत्मा जानती है हमारा माशूक शिव बाबा है, उनसे स्वर्ग का वर्षा पाना है। तो ऐसे शिव बाबा को, ऐसे शिव बाबा को सवेरे सवेरे उठकर गुड मॉर्निंग करो, याद करो। जितना याद करेंगे उतना पाप कटते जाएंगे, देह अभिमान टूटता जाएगा। ऐसा अभ्यास करते करते वो अवस्था जम जाएगी। याद में बैठे होंगे, ग्राहक आएगा, उस ख्याल से, हाँ दुकान पे बैठे याद करें तो ग्राहक आएगा, उस तरफ ख्याल ही नहीं जाएगा। <coughs> फिर उनको भी बताएंगे कि हम याद में बैठे थे, बड़ा मज़ा आ रहा है। ग्राहक को सौदा दिया, फिर बाबा की याद में बैठ गए। तुमको कर्मातीत बनने का पुरुषार्थ करना है। बाबा बहुत युक्तियाँ बतलाते हैं, इनके ब्रह्मा के लिए कहते हैं इनके ऊपर बहुत मामले हैं, तुमको फुर्सत जास्ती मिलती है याद करने की। बाबा मिसाल बताते हैं, भोजन पर शिव बाबा को याद करके बैठते हैं कि हम दोनों इकट्ठे खाते हैं, फिर भूल जाता हूँ। सबसे जास्ती झंझट इसके ऊपर रहते हैं। तुम्हारा बाबा के साथ बहुत लव रहना चाहिए। रात्रि 12 बजे के बाद एएम शुरू होता है। रात्रि को जल्दी सो जाओ, फिर जल्दी उठकर याद करो। उठते ही कहो बाबा गुड मॉर्निंग। और कोई तरह बुद्धि ना जाए। बाबा तो हर एक बच्चे को जानते हैं।
तुम्हारी भविष्य के लिए बड़ी भारी कमाई है। कल्प कल्पांत की ये कमाई काम में आएगी। कोई भी भूत नहीं आना चाहिए। क्रोध भी कम नहीं है। आजकल बाबा क्रोध के ऊपर बहुत बच्चों को समझा रहे हैं। ये बहुत बड़ा भूत है, ये कोई कम नहीं है। मोह भी खराब है। जितना हो सके बाबा की याद में बैठ पावन बनना है। जैसे बाबा ज्ञान का सागर है, बच्चों को भी बनना है। परंतु सागर तो एक होता है, बाकी सब नदियाँ कहेंगे। क्रोध है सेकंड नंबर दुश्मन, बड़ा नुकसान कर देते हैं। एक दो का जी जलाते हैं, लोभी भी एक दो का जी जलाते हैं। मोह का भूत तो सत्यानाश कर देते हैं। मोह के कारण शिव बाबा की याद भूल अपने बच्चों को याद करते रहेंगे। नष्टो मोहा वाले अडोल अवस्था में रहते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं, अच्छी सर्विस करने के साथ साथ दिल व जान से बाप को याद करना है। सवेरे उठते ही प्यार से कहना है बाबा गुड मॉर्निंग। कर्म करते भी याद का अभ्यास करना है। दूसरी पॉइंट है, किसी देहधारी के नाम रूप में नहीं अटकना है। ज्ञान के चिंतन में रहना है, व्यर्थ बातें नहीं करनी है। वरदान है तड़पती हुई भिखारी प्यासी आत्माओं की प्यास बुझाने वाले सर्व खजानों से संपन्न भव। जैसे लहरों में लहराती व डूबती हुई आत्मा एक तिनके का सहारा ढूंढती है, ऐसे दुख की एक लहर आने दो, फिर देखना अनेक सुख शांति की भिखारी आत्माएं तड़पते हुए आपके सामने आएंगी। ऐसी प्यासी आत्माओं की प्यास बुझाने के लिए अपने को अतीन्द्रिय सुख व सर्व शक्तियों से, सर्व खजानों से भरपूर करो। सर्व खजाने इतने जमा हों जो अपनी स्थिति भी कायम रहे और अन्य आत्माओं को भी संपन्न बना सको। स्लोगन है, कल्याण की भावना रख शिक्षा दो तो शिक्षाएं दिल से लगेंगी। कल्याण की भावना रख शिक्षा दो तो शिक्षाएं दिल से लगेंगी।
तपस्या की पॉइंट है, कर्मातीत का अर्थ है सर्व प्रकार के हद के स्वभाव संस्कार से अतीत, अर्थात न्यारा। हद का है बंधन, बेहद है निर्बंधन। ब्रह्मा बाप समान अब हदे, हद के मेरे मेरे से मुक्त होने का अर्थात कर्मातीत होने का अव्यक्ति दिवस मनाओ। इसी को ही स्नेह का सबूत कहा जाता है। बाबा से हमारा स्नेह है, स्नेह का सबूत है अव्यक्त बनना, कर्म करते हुए न्यारे बनना, बाप के प्यारे बनना, अव्यक्ति दिवस मनाना। अच्छा, ओम शांति।